Welcome to Splendid Moms. Subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.
Hello everyone, welcome to Splendid Moms. आज है एक short and quick video about digraph C H. Digraph का मतलब होता है जब दो लेटर्स मिलते हैं तो उनका एक स्पेशल साउंड होता है। सी का अलग साउंड है क, एच का अलग साउंड है ह, बट सी एच को जब आप मिला के पढ़ते हो तो च पढ़ा जाता है। ukg में जनरली बच्चे को जब डायग्राफ्स पढ़ाते हैं सी एच, पी एच या एस एच, टी एच, तो सी एच जब वो पढ़ते हैं सी एच को उनको च पढ़ना सिखाते हैं, विच इज़ वेरी कॉमन क्योंकि बहुत सारे वर्ड्स में सी एच को च ही पढ़ा जाता है, बहुत सारे इंग्लिश वर्ड्स में। बट कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं जहाँ पे सी एच को हम क पढ़ते हैं और सी एच को हम पढ़ते हैं श। एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं। च, chips में सी एच इज़ लाइक च। इसी तरह से स्कूल में सी एच का साउंड आ रहा है क। देन मशीन, ये कॉमन वर्ड्स है जो अक्सर हम सुनते हैं, लेकिन स्पेलिंग देखिए कितनी अलग है। हम श एस एच नहीं सी एच यहाँ पे लिख रहे हैं, मशीन सी एच श। सो सी एच के थ्री डिफरेंट साउंड्स होते हैं, एक होता है च, क एंड श। इसमें सबसे कॉमन है च साउंड लाइक इन chips. इसका कोई स्पेसिफिक रीज़न तो नहीं है कि क्यों सी एच को अलग-अलग पढ़ा जाता है, बट क्योंकि च बहुत कॉमन साउंड है, बच्चे को सिर्फ यही पढ़ाया जाता है। एंड स्लोली जब वो हायर क्लासेस में आते हैं, वो बहुत सारे वर्ड्स वोकेबलरी इंग्लिश की सीखते हैं, जहाँ पे वो बहुत वर्ड्स एनकाउंटर करते हैं जिसमें उनको पता चलता है कि सी एच को ख कहाँ पर पढ़ना है और सी एच को श किन वर्ड्स में पढ़ना है। See, English is like a ocean. English एक ओशन की तरह है जिसमें बहुत सारे रूल्स तो हैं, रूल्स के साथ एक्सेप्शंस भी होते हैं, और कौन सी चीज़ को क्यों इस तरह से लिख रहे हैं, क्यों इस तरह से पढ़ रहे हैं, उसका कोई स्पेसिफिक आंसर नहीं होता। इंग्लिश में बहुत सारे वर्ड्स बोरोड भी होते हैं from French, from Greek words. तो क्योंकि फॉरेन वर्ड्स भी हम इंग्लिश में यूज़ कर रहे हैं तो एज इट इज़ स्पेलिंग्स भी यूज़ किए जाते हैं, और इसीलिए मैं कह सकती हूँ कि सी एच को अलग-अलग पढ़ा जाता है। तो इसको आप ट्रेन नहीं कर सकते। ओनली थिंग इज़ बच्चे जैसे जैसे पढ़ेंगे उनको समझ में आएगा कि किन वर्ड्स में सी एच को च पढ़ना है, किन वर्ड्स में क पढ़ना है और किन वर्ड्स में श पढ़ना है। सो, यहाँ पे है कुछ वर्ड्स जिनमें सी एच का अलग-अलग साउंड हमें सुनने को मिलता है। सो, यहाँ पे कुछ वर्ड्स हैं जहाँ पे च का साउंड क हम सुनते हैं, like in chemistry, technology, character, stomach, eco. इसी तरह से सी एच का साउंड च बहुत कॉमनली यूज़ किया जाता है। कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे है, lunch, watch, teach, rich, catch, channel, child या फिर चेन्नई।
नेक्स्ट, च का साउंड श भी हम सुनते हैं कुछ वर्ड्स में, जैसे कि chef, parachute, brochure, champagne, dumb charades. ये गेम हम अक्सर खेलते हैं, बट इसका साउंड एस एच नहीं सी एच होता है, डम शराड्स। इसी तरह से शैंडलियर, जो झूमर होता है उसको कहते हैं शैंडलियर। तो ये कुछ वर्ड्स हैं जहाँ पे च का अलग-अलग साउंड हम सुन रहे हैं। तो इसका कोई रूल नहीं है जिसे आप बता सकते हैं कि सी एच को कहाँ कैसे पढ़ना है। ओनली जैसे जैसे बच्चे वर्ड्स सीखेंगे इंग्लिश में उनको आइडिया आएगा। सो, ये था simple quick video, informative video about C H sounds, three different sounds. I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगा तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Happy parenting from splendid moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.